हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज carbon and its compound की फोर्थ क्लास है और इसके लिए हम अब आगे की क्लास को कंटिन्यू करते हैं। तो कीटोन्स तक हमने पढ़ लिया था, आज हम पढ़ेंगे कार्बोक्सिलिक एसिड। क्या पढ़ेंगे? कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है, हिंदी में भी यही है, कार्बोक्सिलिक अम्ल, ठीक है जी। Symbol bond C double O H, या तो ऐसे लिखो या तो बॉन्ड सी डबल ओ और ये ओ एच ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से बॉन्ड पूरे करने होते हैं बच्चों, ठीक। और सफिक्स लगेगा ओइक, नोइक एसिड। सफिक्स क्या लगेगा? नोइक एसिड, यानी जो साउंड आना चाहिए वो नोइक एसिड का आना चाहिए। फॉर्मूला, फॉर्मूला है C N H two N plus one bond C double O H. तो जैसे यहाँ पे एन बराबर जीरो पुट करके काम चला सकते हैं, तो जैसे जीरो पुट करोगे तो जीरो, जीरो पुट करोगे जीरो, बचा वन, सी डबल ओ एच, ऐसे भी रख सकते हैं, ऐसे भी रख सकते हैं, और सी एच टू ओ टू ऐसे भी रख सकते हैं, ठीक है। हाँ भाई, अब नाम देना है तो नाम भी दो। नाम क्या भाई? एक carbon है, एक carbon है तो मैथे, हाँ भाई लास्ट में क्या लगेगा? नोइक, तो मैथेनोइक एसिड। और हिंदी ये दूसरा नाम क्या होता है इसका? Formic acid. कहां पाया जाता है बच्चों? मधुमक्खी के डंक में। सेकंड चैप्टर में पढ़ा है हमने, मधुमक्खी के डंक में ये पाया जाता है, ठीक है। एक मिनट बच्चों, हाँ जी, तो बच्चों ये आ गया फॉर्मिक एसिड। कहाँ पाया जाता है? मधुमक्खी के डंक में, और मधुमक्खी के डंक में ही ये फॉर्मिक एसिड होता है, और फॉर्मिक एसिड को ही मैथनोइक एसिड कहते हैं, जिससे भाई काटने के बाद बहुत तेज दर्द होता है। एन बराबर वन पुट करेंगे, एन वन पुट करेंगे तो कितना आएगा? <coughs> सॉरी, हाँ भाई, सी वन एच टू वन या टू और one three C double O H. इसको ऐसे भी लिख सकते हैं और इसको ऐसे लिख सकते हैं, सी एक और दो, दो, तीन और एक, चार एच ओ टू, ठीक है। नाम क्या पड़ेगा? Ethanoic acid. क्या नाम पड़ेगा? Ethanoic acid.
ठीक है, इसी तरह n बराबर टू पुट करके देखो तो क्या बनेगा, सी टू एच, हाँ भाई टू टू जा फोर और एक five, bond C double O H, या C two H five C double O H, या सी थ्री ती दो और एक तीन, एच पांच और एक छः और ओ टू, ये होगा। और नाम क्या पड़ेगा इसका भाई, तीन carbon है ना, तो प्रोपेनोइक एसिड, प्रोपेनोइक एसिड। ठीक है, अब बात आती है कि भाई इनका बॉन्ड स्ट्रक्चर कैसे बनेगा। अब देखो मैंने आपको ये भी बताया था कि मैं पहचानना सिखाऊंगा कि अगर ऐसे लिखा हुआ आ जाए तो पहचानो कैसे, क्योंकि C double O H, C double O H, C double O H, इससे तो पहचान हो ही जाएगी आपकी, लेकिन इससे कैसे पहचान करेंगे तो वो भी सिखाऊंगा। फिलहाल बॉन्ड स्ट्रक्चर देखो, तो बॉन्ड स्ट्रक्चर बनेगा H C double bond O O H, ये बनेगा, या सॉरी ऐसे एच, इसका क्या बनेगा सी एस थ्री, तो पहले सी एस थ्री को रिप्रेजेंट करो, फिर सी डबल ओ एच, तो सी डबल ओ एच का तो मैंने बता ही रखा है आपको, ऐसे बनेगा। फिर इसका रिप्रेजेंट करो, भाई क्या है सी टू एच फाइव, तो पहले तो दो सी एच फाइव और सी डबल बॉन्ड ओ, तो ये आ गया आपका बॉन्ड स्ट्रक्चर। ठीक है, तो इस तरीके से बच्चों हेक्सेन, ये हेक्सेनोइक एसिड तक करो आप लोग भी। ठीक है, इसको नोट करो, नोट करो, फिर मैं आपको कार्बोक्सिलिक एसिड, अल्कोहल और एल्डिहाइड में पहचान करना सिखाता हूं। ठीक है, चलिए ये वीडियो पॉज करके आपने नोट कर लिया होगा। हाँ जी, तो बच्चों <clears throat> देखेंगे फटाफट क्या रह गया। हाँ जी, पहचान देखिए, ये alcohol formula C N H two N plus one bond O H, ये का aldehyde, aldehyde C N H two N plus one bond C H O, और कार्बोक्सिलिक एसिड मतलब C N H two N plus one bond C double O H, यही था। अच्छा, अगर आपको याद हो अल्कोहल, अल्कोहल लिखा हुआ था सी, ठीक है, C H four O, C two H six O, C three H eight O, ये था। ठीक है, और यहां था सी, C H two O, C two H four O, C three H six O. और यहां क्या था? यहां था भाई क्या, एक सी जब अकेला था, यानी जब जीरो पुट किया था आपने, एच कितना था टू ओ टू, फिर, फिर क्या था भाई C two H four O two, फिर क्या था C three H six O two. ठीक है, अब बात आती है कि अगर इस तरीके से लिखा हुआ आ जाए तो पहचानेंगे कैसे, किस तरीके से पहचाने की हमारा काम आसानी से बन जाए। तो देखो सबसे पहले कार्बोक्सिलिक एसिड की पहचान बताता हूं भाई। देखो कहीं पे भी क्या O2 नजर आ रहा है आपको? कहीं नहीं आ रहा, सिर्फ कार्बोक्सिलिक एसिड में O2 नजर आ रहा है। तो O2 यानी कार्बोक्सिलिक एसिड, तो भाई इसकी कार्बोक्सिलिक एसिड की पहचान क्या है? O2 in the carbo, in the carboxylic acid, acid O2 shows in last, O2 shows in last, अंत में O2 नजर आएगा। ठीक है भाई, अंत में क्या नजर आएगा? O2 नजर आएगा। ठीक है, तो यानी जिसके भी लास्ट में O2 नजर आएगा तो वो कार्बोक्सिलिक एसिड का ग्रुप होगा। अगला अब आता है अल्कोहल एल्डिहाइड। भाई इसके भी लास्ट में O है, इसके भी लास्ट में O है, कैसे पहचाने? तो अब जब O ने साथ छोड़ दिया तो हमारी मदद करने कौन आएगा? Carbon और हाइड्रोजन, ये दोनों, यानी हाइड्रोकार्बन हमारी मदद करेंगे। कैसे? देखो हाइड्रोजन Carbon का डबल है, हाइड्रोजन Carbon का डबल है, हाइड्रोजन Carbon का डबल है, देख रहे हो ना, हाइड्रोजन Carbon का डबल, हाइड्रोजन Carbon का डबल, हाइड्रोजन Carbon का डबल, तो means hydrogen double up, double up या double then carbon, double then carbon. तो बच्चों एल्डिहाइड की पहचान क्या है कि हाइड्रोजन जो होगा वो Carbon से क्या होगा? डबल होगा। हाइड्रोजन Carbon का क्या होगा? डबल, हाइड्रोजन Carbon से दुगना होगा। अब अल्कोहल, अल्कोहल के भी लास्ट में ओ है, लेकिन पहचान देखो जितना Carbon है उसके डबल से दो ज्यादा, एक Carbon एक का डबल दो, दो में दो ऐड किया चार, दो का डबल चार, चार में दो जोड़ा छह, तीन का डबल छह, छह में दो जोड़ा आठ। ठीक है, तो इसका मतलब क्या, hydrogen is, is twice and two more than, two more than carbon. Hydrogen carbon से, Carbon के दुगने से दो अधिक है, दुगने से दो अधिक है। कोई दिक्कत? तो इस तरीके से बच्चों अल्कोहल, एल्डिहाइड और कार्बोक्सिलिक एसिड की पहचान की जाती है। ठीक है, नोट करो फटाफट।
नोट कर लो। इसके बाद पढ़ते हैं हम केमिकल प्रॉपर्टीज। चलिए ये नोट कर लिया होगा आपने। चलिए तो अब हम पढ़ने जा रहे हैं chemical, chemical reaction of carbon compound, carbon compound, chemical reaction of carbon compound. ठीक है, तो देखिए जरा क्या होता है भाई chemical reaction of carbon compound. Hindi में कार्बनिक, कार्बनिक यौगिक के रासायनिक गुणधर्म। ठीक है, ये है भाई। तो कई तरह के केमिकल रिएक्शन होते हैं, जिनमें से सबसे पहला आता है बच्चों कंबंशन। सबसे पहले आता है दहन। सबसे पहले क्या आता है? दहन आता है, कंबंशन आता है। ठीक है, अब ये कंबंशन क्या चीज है बच्चों, ध्यान से सुनेंगे। देखो भाई, कई तरह की प्रॉपर्टीज है। जैसे अगर मैं बात करूँ हाइड्रोकार्बन की, तो आपको अच्छे से पता है दो तरह के हाइड्रोकार्बन होते हैं, एक होता है सैचुरेटेड और एक होता है अनसैचुरेटेड। संतृप्त, असंतृप्त। ठीक है, संतृप्त हाइड्रोकार्बन और असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। अगर सॉरी, मैं अगर मैं बात करूँ संतृप्त की, मैं अगर किसकी बात करूँ, संतृप्त हाइड्रोकार्बन की बात करूँ, तो क्या कर देंगे भाई, क्या करेंगे, देखो सुनो, हम्म, तो अगर मैं बात करूँ संतृप्त हाइड्रोकार्बन की और असंतृप्त हाइड्रोकार्बन की, तो ध्यान से सुनो भाई। संतृप्त हाइड्रोकार्बन कौन है भाई? देखो अगर मैं एक एग्जांपल से सीधा सा एग्जांपल दूँ कि भाई अभी अगर मान लीजिए मेरे को कोई काम करवाना है, मेरे को कोई काम करवाना है अपने दोस्तों से, और आपको पता ही है दोस्त बड़े खतरनाक होते हैं भाई। अगर मुझे अपने दोस्तों से कोई काम करवाना है तो मैं क्या करूँगा, पहले वो क्या कहते हैं, भाई कुछ खिला, ठीक है, पहले कुछ खिलाएगा तभी हम काम करेंगे। तो भाई मैंने उनका पूछा क्या हाँ भाई बताओ क्या है तुम्हारा फेवरेट, तो भाई मेरे दोस्तों का फेवरेट तो चिकन है, ठीक है। तो उन्होंने कहा भाई चिकन खिला दे तो हम तेरा काम कर देंगे। तो मैंने कहा चलो भाई ठीक है। तो भाई उनको चिकन जाके खिला दिया मैंने। अगले दिन काम का टाइम आया तो भाई मैंने पूरी ईमानदारी के साथ उनको खिलाया, तो वो पूरी ईमानदारी के साथ वो काम जो मैं अभी बताऊँगा वो अच्छे से कर देंगे। तो इसका मतलब क्या हुआ भाई, वो सैचुरेटेड थे इसलिए उन्होंने मन लगा के ईमानदारी से काम किया। लेकिन अगर मान लो उन दोस्तों में कोई एक होता वेजिटेरियन, ठीक है, मैंने कहा कि भाई खिलाऊँगा तो मैं चिकन ही खिलाऊँगा, तो भाई ये तो अनसैचुरेटेड रह गया, मतलब वो दोस्त तो खाएगा नहीं। अब मेरे एक छोटे से काम के चक्कर में वो चिकन तो खा नहीं लेगा, तो भाई उसने तो नहीं खाया। तो अब क्या हुआ ऐसे में कि भाई वो रह गया अनसैचुरेटेड। अब वो क्या कहेगा, अब इन सबने तो यार खा लिया सारा का सारा, मैंने तो कुछ भी नहीं खाया है, तो बता यार मैं क्यों काम करूँ। लेकिन दोस्ती के लिहाज से आएगा, लेकिन काम क्या करेगा, मन, मन मार के करेगा, अरे यार हटाना छोड़ना। क्यों? क्योंकि भाई ये अनसैचुरेटेड है, ये काम उस लेवल पे नहीं कर पाएगा, ठीक है। फिर इसको दिलासा देना पड़ेगा, अच्छा चल तू कर तो सही, फिर मैं तुझे मतलब बाद में कुछ अलग से अकेले में कहीं खिला दूँगा, फिर ये थोड़ा खुश हो जाएगा, फिर ये अच्छे से काम करेगा। तो इन सिचुएशंस में कैसे कैसे ये दोनों काम करेंगे, आओ सीखें, ठीक है। तो ये सारी बातें मैं बताऊँगा। जैसे कि सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, तो आपको पता ही है सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में भाई एल्केन आते हैं। एल्केन को जब जलाओगे तो वो नीले कलर की फ्लेम निकालता है, ब्लू कलर की फ्लेम निकालता है, और कोई रेसिड्यू, कोई राख भी नहीं छोड़ता। जबकि अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन की अगर मैं बात करूँ तो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन क्या भाई, ये भाई जब जलेगा तो येलो कलर की फ्लेम निकालेगा, यानी पीले रंग की लौ निकालेगा, साथ ही साथ राख भी छोड़ेगा, धुआँ भी निकालेगा, सब कुछ करेगा। और इनकी कैलोरीफिक वैल्यू भी क्या होगी, कम होगी। इनकी कैलोरीफिक वैल्यू भी क्या होगी आपस में, कम होगी। तो इस वजह से बच्चों सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन और अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में ये थोड़े थोड़े से फर्क होते हैं और उन्हीं फर्क के आधार पर कंबंशन किया जाता है, ठीक है। चलिए तो पहले इसको लिख लेते हैं फटाफट, लिखो पहले इनके कंबंशन की डेफिनेशन लिखो। कंबंशन क्या है भाई, कि जब कंबंशन क्या है कि जब किसी हाइड्रोकार्बन को जलाएँगे, ठीक है, और वो CO2, H2O और लाइट हीट प्रोड्यूस करेगा, तो उसी को हम क्या कहेंगे, उसी को हम कहेंगे कंबंशन, ठीक है। चलो लिखना जरा आप लोग, एक एक करके डेफिनेशन लिखो।
हम्म, लिखो कंबंशन, लिखो the the burn, the process of burning of a carbon compound, the process of burning, the process of, the process of burning of a carbon compound in the air, the process of burning of a carbon compound in the air to give carbon dioxide, to give carbon dioxide, to give carbon dioxide, comma water, comma water, comma heat and light, and light is known as, is known as, is known as combustion, is known as combustion. Hindi वाले, हिंदी वाले देखो, कार्बनिक यौगिक को हवा की उपस्थिति में, कार्बनिक यौगिक को हवा की उपस्थिति में, कार्बनिक यौगिक को हवा की उपस्थिति में जलाने, हवा की उपस्थिति में जलाने पर, जलाने पर carbon डाइऑक्साइड, carbon डाइऑक्साइड, जल, जल, ऊष्मा, ऊष्मा, ऊष्मा और प्रकाश, ऊष्मा और प्रकाश उत्पन्न होता है, ऊष्मा और प्रकाश उत्पन्न होता है, जिसे दहन कहते हैं, जिसे दहन कहते हैं। ठीक है, चलिए अगली लाइन में लिखिए। अब लिखते चलो बच्चों फटाफट। Note number first, note number first लिखो, द सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स ब्रैकेट में एल्केन्स, द सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स ब्रैकेट में alkanes The saturated hydrocarbon bracket में alkanes generally burn in the air, generally burn in the air, generally burn in the air with a blue, with a blue and non-sooty flame, with a blue and non-sooty flame, non-sooty flame, ठीक है। नॉन सूटी का मतलब पता है ना यहाँ पे क्या है कि कोई राख वगैरह कोई धुआँ वगैरह नहीं होगा, ठीक है। हिंदी वाले लिखो इसको, हिंदी वाले लिखो इस बात को, हिंदी वाले लिखो। लिखिए संतृप्त हाइड्रोकार्बन ब्रैकेट में असंतृप्त हाइड्रोकार्बन यानी क्या, सॉरी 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 असंतृप्त नहीं संतृप्त, संतृप्त, सॉरी सॉरी सॉरी, देखो संतृप्त हाइड्रोकार्बन ब्रैकेट में एल्केन को हवा की उपस्थिति में जलाने पर, को हवा की उपस्थिति में जलाने पर, को हवा की उपस्थिति में जलाने पर नीली लौ के साथ जलता है, नीली लौ के साथ जलता है और कोई राख और धुआँ नहीं निकालता, और कोई राख और धुआँ नहीं निकालता, और कोई राख और धुआँ नहीं निकालता, ठीक है। अब अगली लाइन में लिखो जरा, note number 2, the unsaturated hydrocarbons, the unsaturated hydrocarbons bracket में एल्केन्स एंड एल्काइंस, ब्रैकेट में alkanes and alkynes burn in the air with a yellow flame, burn in the air with a yellow flame, sorry ऐसा लिखना, with a yellow and soot, yellow and sooty flame, yellow and sooty flame, ठीक है, हिंदी वाले असंतृप्त हाइड्रोकार्बन ब्रैकेट में एल्केन और एल्काइन, सॉरी एल्कीन और एल्काइन, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन ब्रैकेट में एल्कीन और एल्काइन, एल्कीन और एल्काइन को हवा की उपस्थिति में जलाने पर, को हवा की उपस्थिति में जलाने पर पीले रंग की लौ, पीले रंग की लौ तथा धुआँ और राख निकलते हैं, तथा धुआँ और राख निकलते हैं, तथा धुआँ और राख निकलते हैं। ठीक है, डेढ़ और ठीक है भाई। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट लाइन में लिखेंगे, अगले लाइन में लिखेंगे note number 3, if unsaturated hydrocarbon are burned, if unsaturated hydrocarbon are burned in pure oxygen, in pure oxygen, then they will burn completely with a blue flame, then they will burn completely with a blue flame. Hindi वाले यदि नेक्स्ट नोट लिखेंगे, यदि असंतृप्त हाइड्रोकार्बन को, यदि असंतृप्त हाइड्रोकार्बन को, यदि असंतृप्त हाइड्रोकार्बन को शुद्ध ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलाया जाए, शुद्ध ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलाया जाए, शुद्ध ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलाया जाए तो वह पूर्ण रूप से जलकर, पूर्ण रूप से, पूर्ण रूप से नीली लौ के साथ जलेगा, पूर्ण रूप से नीली लौ के साथ जलेगा। ठीक है, चलिए अब देखो भाई, अब जो मैं बताने जा रहा हूं आपको, देखो बच्चों, अब जरा ध्यान से समझना। हम्म, अब आप लोगों ने देखा होगा कि कभी-कभी क्या होता है कि गैस चूल्हे वगैरह होते हैं, ठीक है, उसमें लगा होता है बर्नर, गैस स्टोव जो होता है, गैस चूल्हा जो होता है, उसमें लगा होता है बर्तन, और उसमें ऐसे छोटे-छोटे छेद होते हैं बहुत सारे, ऐसे छोटे-छोटे बहुत सारे छेद होते हैं, ठीक है, बहुत सारे होते हैं, और भी होते हैं इधर इधर सब में होता है, सॉरी। अच्छा, अब जब ये इतने सारे इसके अंदर छोटे-छोटे छेद है तो ये किस लिए है? तो बच्चों ये इसलिए है ताकि जब हम आग जलाएँ तो इनको सफिशिएंट अमाउंट में, सफिशिएंट अमाउंट में ऑक्सीजन या एयर मिल सके। सफिशिएंट अमाउंट में क्या मिल सके? एयर मिल सके, क्योंकि एयर के अंदर ऑक्सीजन होता है, ताकि उसको जलने में हेल्प करे, ताकि उसको जलने में क्या करे, हेल्प करे। समझ में आ रही है बात? ताकि उसको जलने में क्या करे, हेल्प करे। और भाई अगर ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो भाई वो सही से जलेगा नहीं, और सही से जलेगा नहीं तो खाली CO2 प्रोड्यूस होगा और बर्तन काले हो जाएँगे। देखो अब मैं ये भी बताता हूँ, देखो वैसे तो गैस स्टोव पे कभी भी घर में बर्तन काले नहीं होते, लेकिन कभी-कभी हो जाते हैं। अब ये कभी-कभी का क्या मतलब है भाई? तो कभी-कभी का यहाँ पे मतलब ये है कि होता क्या है कि जब भाई ये नया होता है तो भाई जल रहा होता है बड़े आराम से, क्योंकि इसमें कोई भी होल जो होता है वो फिल नहीं होता। किससे? Carbon से एंड मॉइस्चर से, ठीक है भाई, मॉइस्चर से। तो अब ध्यान से सुनेंगे कि क्या होता है कि जैसे जैसे ये पुराना होने लगता है तो वैसे वैसे ना उनके छेद में जो उनके होल्स होते हैं, जो छिद्र होते हैं, उसमें धीरे धीरे Carbon और मॉइस्चर जमने लग जाता है, जिसकी वजह से ये पूरे के पूरे जो छेद है ना ये फिल हो जाते हैं। ये छेद जो होते हैं क्या होता है, धीरे धीरे फिल होने लग जाते हैं, जिसकी वजह से जब ये हम आग जलाते हैं तो प्रॉपर टाइप से इसको एयर नहीं मिल पाता, समीन से सफिशिएंट अमाउंट में एयर नहीं मिल पाता। और जब सफिशिएंट अमाउंट में एयर नहीं मिलेगा तो वो प्रॉपर जल नहीं पाएगा। कौन? फ्यूल। और जब फ्यूल जलेगा नहीं तो वो अपने में से क्या प्रोड्यूस करेगा? CO2 प्रोड्यूस करेगा, जिसकी वजह से बर्तन भी क्या पड़ जाते हैं, काले पड़ जाते हैं। ठीक है, तो लिखिए फटाफट, इसको लिखवा रहा हूँ। नेक्स्ट नोट, नोट नंबर कितने हो गए? एक दो तीन, है ना, चार हो गए। देखो, the gas stove used in our homes, the gas stove used in our homes have tiny holes, have tiny holes for air, for air, so that sufficient oxygen of air, so that sufficient oxygen of air is available for the complete burning, is available for the complete burning of fuel, complete burning of fuel.
To produce a smokeless blue flame, to produce a smokeless blue flame. ठीक है, हिंदी वाले लिखिए, गैस स्टोव, गैस स्टोव में छोटे छोटे छिद्र होते हैं, छोटे छोटे छिद्र होते हैं जो पर्याप्त ऑक्सीजन की मात्रा, जो पर्याप्त ऑक्सीजन की मात्रा प्राप्त करने के लिए होते हैं, प्राप्त करने के लिए होते हैं, जिससे ईंधन को आसानी से जलाया जा सके, जिससे ईंधन को आसानी से जलाया जा सके, जिससे ईंधन को आसानी से जलाया जा सके और वह नीली लौ के साथ, और वह नीली लौ के साथ बिना राख और धुआँ के जले, बिना राख और धुएँ के जले। ठीक है, लिखो आगे। ठीक है, अगली लाइन में लिखो, अगली लाइन में लिखो, इंग्लिश वाले लिखो, if the bottom of cooking utensils, if the bottom of cooking utensils in our home, in our home are getting blackened, are getting blackened, it shows that the air of the gas, it shows that the air of, it shows that the air holes of the gas, shows that the air holes of the gas, air holes of the gas stove, gas stove are getting blocked, are getting blocked.
and the fuel is not burning completely, and the fuel is not burning completely. Hindi वाले, हिंदी वाले, यदि, यदि घरों के बर्तन, यदि घरों के बर्तन, यदि घरों के बर्तन के निचले सिरे, घरों के बर्तन के निचले सिरे गैस स्टोव पर काले पड़ रहे हैं, गैस स्टोव पर काले पड़ रहे हैं, तो गैस स्टोव में उपस्थित, तो गैस स्टोव में उपस्थित हवा के छिद्र, हवा के छिद्र, छिद्र भर चुके हैं, जिस कारण से, जिस कारण से ईंधन पूर्ण रूप से नहीं जल पा रहा है, ईंधन पूर्ण रूप से नहीं जल पा रहा है। ठीक है बच्चों, क्लियर हुआ ये? चलो अब देखो एक रिएक्शन देख लो कंबंशन की। कंबंशन में अगर रिएक्शन पूछ ले तो क्या करोगे? मैंने आपको बताया कि भाई कोई भी आपको हाइड्रोकार्बन लेना है, मान लो आपने ले लिया सी एच फोर यानी सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, भाई आपने इसको जलाया, आपने इसको क्या किया, जलाया, ठीक है, कंबंशन किया इसका, कंबंशन किया इसका, ठीक है, दहन किया। और कंबंशन करने के बाद आपको चार चीजें मिली, एक तो मिला सी ओ टू, एक मिला एच टू ओ, एक मिला भाई लाइट, और एक मिली आपको भाई क्या, हीट। लाइट को प्रकाश कहेंगे और हीट को ऊष्मा कहेंगे, ठीक है। तो ये रिएक्शन आपको कंबंशन में लगानी है, ठीक है, ये रिएक्शन आपको कंबंशन में लगानी है, ठीक। तो चलिए आज के लिए यहीं तक करवा रहा हूं, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में इससे आगे का करेंगे, ठीक है, और नए-नए टॉपिक्स को कवर करेंगे, ठीक है भाई। चलो।